अध्याय चौदह, कहानी, अध्ययन बिंदु, छोटे बड़े दोस्त। अध्याय विवरण, हम अपने बड़ों से कहानियाँ सुनते हैं। सभी कहानियाँ शिक्षा देती हैं। छोटे बड़े दोस्त। एक दिन एक शेर पेड़ के नीचे गहरी नींद में सो रहा था। तभी एक छोटा चूहा घूमता हुआ आया और शेर के ऊपर चढ़कर नाचने लगा। बल्ले बल्ले! चूहे के नाचने से शेर की नींद खुल गई और शेर ने गुस्से से चूहे को पकड़ लिया। तेरी इतनी हिम्मत! चूहे ने शेर से माफ़ी मांगी। राजा जी, मुझे माफ़ कर दो, मैं समय आने पर आपकी मदद करूँगा। तुझ जैसा छोटा चूहा मेरी क्या मदद करेगा? राजा जी, कृपया मुझे छोड़ दो। शेर को चूहे पर दया आ गई। उसने उसे छोड़ दिया। चूहा अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग गया। कुछ दिन बाद उस जंगल में एक शिकारी ने जाल बिछाया। शेर उसके जाल में फंस गया। वह दहाड़ने लगा। गुर्र गुर्र। तभी चूहे ने शेर की आवाज़ सुनी और उसके पास आ गया। राजा जी, मैं अपने तेज दांतों से जाल काट कर आपको आज़ाद कर दूँगा। चूहे ने अपने तेज दांतों से जाल काट दिया। शेर आज़ाद हो गया। उसने चूहे से माफ़ी मांगी। भाई, मैंने तुम्हें छोटा और किसी काम ना आने वाला समझा था। मैं गलत था। आज मैं समझ गया, कोई छोटा बड़ा नहीं होता। आज से हम दोनों मित्र हैं। शिक्षा, कोई छोटा बड़ा नहीं होता।